सब्सकाव करें अपने योटीव चैनल क्यानल को और सोब्सकाइब करें अपने योटीव चैनल लाणड़ मेडिसिन में जहां आप पाथे दवाईयों के गयाले में संपॉन जान करें दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कांड से जुरी ही समयश्यों को ठीक करने के लिए दी जाने वाली एक इयर्ड्रोप के बारे में जानेंगे यहां इयर्ड्रोप दो अलग-लग दवों का कॉम्पोजिशन ने जो की है कलोरमफेनिकोल तता बेंजोकिन हम जानेंगे इस इयर्ड्रोप में जो दोनों दवाया मिले गई हैं यह दोनों क्या हैं कि सतरह से कारी करती यह दवायां कितनी मात्रा में मिले गई हैं इस यहदिक्शन से मेडिस्टों में किसा प्रियोगू करन NASA जयाता है, इसको किस तरह से यूज लेना होता है, किस तरह से कान में डाला जाए, कितनी दिनों इसका प्रियोग करना है, साथ ही यह दि किसी विख्तुई उसके साइट इफक्ट होते हैं तो क्या हो सकते हैं? यह बाते हो इसके लएव कर नी महातपूरिन बाते हैं इस वीडि है लोफेंट्स नमस्ते दोस्ता हुँ इस इयर डॉप में ग्लोरवफनिकॉल एक एंट्यूबयोटिटिक दवा है जो बेक्टिरिया में प्रोटिन सिंथेशिस को रोगती है जिस करन्ड से बेक्टियल ग्रोथ नहीं होती और बेक्टियल इंफेक्शन ठीक हो जाता है और जो दोनों दवाइं मिलकर वीदी को ठीक करने का कार्य करती है अगर इन दोनों का इस click मिलाने जाती है इसे बारें बात करें तो इस एक रिंट्रॉण को इत्वेट-बाई-वोल्यूम की Otec AC Neo Ear Drop तथा Biomycetin Ear Drop यहाँ इसके कुछ popular brand है यहाँ पे Otec AC Neo Ear Drop है ना कि Otec AC यह दोनों अलग है अगर आप कहेंगे तो दोनों के difference का वीडियो में अलग से बना दोंगा यहाँ तीनों इसकी popular brand name में आपको freely कहें पे भी मिल जाएगी इसके अलग को दूसरी brand भी आपको मिले तो उसे आप ले सकते हैं अगर इसके price की बात करें कितने रुपे मिल जाती है तो यह ड्रोप काफी सस्ती ड्रोप है जो 30-40 रुपे की MRP मापको मिल जाती है उसे आप आसानी से खाई सकते हैं अब इसकी users को जान लेते हैं किन-किन इस्तितियों में इसका प्रियोग लिया जाता है तो जैसा कि एक anti-bacterial तता local anesthetic दवाओं को composition है तो इसका प्रियोग bacterial infection के साथ दर्द हो रहा है उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है कुछ infection जैसे की कान में सबसे जो मुखी infection होता है वो होता है middle ear का infection जिसे ओटाइटिस मीडिया infection भी कहते है इसमें व्यक्ति का जो ear drum है उसके पीछे या तो पानी भर जाएगा या पस भर जाएगी जिस कान से बहुत तीस दर्द होगा swelling होगी व्यक्ति को चकर, nausea, vomiting, dizziness इस तरह की सभी समेशा होने लग जाती तो यह समेशा जब होती है तो उसका reason है middle ear infection हो गया है सामय नेता है जब यह infection होता है तो 2-3 दिनों में अपना भी ठीक हो जाता है लेकिन जब यह severe हो जाता है तो उस इस्तिति में antibiotic दवईयां डॉक्टर दरा प्रिस्काइब की जाती है यह direct कान में डालने के लिए भी हो सकती है और खाने के लिए टेबलेट भी हो सकती है तो उसमें जो कान में डालने की drop दी जाती है वह यह drop होती जिसका combination है इसके लाव जो दूसरे infection होता है आउटर इयर का infection जिसे हम otitis extrana भी कहते है इसमें जो कान का बाही हिस्सा है यहां से लगागा ड्रम में पूरी नली में कहीं पर भी infection हो जाता है जिस कान से यहां पर खिचाव लगना दर्द होना, सुजन आना, चुबन होना तो उस discharge में भी डॉक्टर यदी आवेज सकता है तो दिया जाता है वे समयने तक कोई ड्रोप नहीं देते हैं तो इस तरह से कान का जो भी infection हो जिसमें वेक्टिल इंफिक्शन हो जाए तो उसको ठीक करने के लिए यहां एंटिबाइटिक ड्रोप दी जाती है अब अगर जाने इस एर ड्रोप के क्या-क्या side effect हो सकते हैं समयने तो इसके side effect नहीं देखे गए फिभी कोई side effect होता है तो आपको कान में चुबन महसूस हो सकती है जलन हो सकती है, redness बढ़ जाएगी, साती, दर्द होना यह महसूस हो सकता है इस तरह के कुछ छोटे-मोटे side effect आपको देखने की मिल सकते है यदि यह हो या इसके लोग को दूसरे side effect आपको मिले तो अपने ड्रोप आपको नहीं दे और को दूसरी दवाप को दे के आपके treatment किया जाए अब वीडियू का इंद में जान लेते है इस ड्रोक को कैसी use करता हैं तो कि पहले इसकी dose को जान लेते हैं, बाद में है किसके तरीक्व को जान लेंगे इसकी dose को जाने है तो एडल्ट में यह ड्रोप 2-4 दिन में 2 बार या दिन में 3 बार डालने की डॉक्टर दोरा सलह दी जाती है इसे सामेने तर 7-14 दिन तर डाला जाता है जिसे के आपका बेक्टिरिल इंफेक्शन कम्प्रीट करें से ठीक हो जाए अब इसे डालने का सही तरीका किया है जिसे कि best result मिले तो इस drop को डालने के लिए आपको जिस कान में दर्द हो रहा हो उसकी opposite side में अपने गर्दन को tilt करें जुकाएं फिर कान में ये 2-4 drop आप डाल सकते हैं और यदि आप लेट के डालें तो बहतिन रहता है जब आप कान में ये drop डाल देते हैं उसके 10-15 मिनिट तक आप लेटे रहें ये अपने गर्दन को जुका के रहें जिसे कि वो drop आपस बाहर नहीं आए उसके बाद में आप एक cotton ले अपने कान में लगा दे जिसे कि दवा बाहर नहीं आए दवा अंदर ही रहे अपना असर करती रहे इस तरह नहीं कि आपने दवा डाली तुरंती खड़े हो गए और कान को cotton से साफ कर लिए ये भी करते हैं आपको जल्दी असर नहीं मिलेगा तो इन साफधानियों के साथ यदि आप इस ड्रोप का परियो करते हैं तो आपका कान का infection जल्दी ही ठीक हो जाएगा तो यह पूरी जानक चैनल लानबुट मैडिश को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बट्रों को दबा कर जूर से सब्सक्राइब कर दो पासम बेल आकन आ रहा है इसको दबा कर ओल्द नोटिफिक्स करें जिसी कि आने वाले वीडियो के सब भी नोटिफिक्स आप मिल सकें और मेरे सबी देखे जित अपने YouTube channel Learn Out Medicine Thank you friends, take care and be careful to medicine users